नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से हमारे चेनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे मोटांपय की मोटांपअ दोस्तों हमारे देश की बहुत बढ़ी समस्या है और देखा जाए Sicher abuse पूरे विश्व की समस्या बन चुका है क्योंकि मोटापा खुद में एक बहुत बड़ी बिमारी है यह बहुत सारी बिमारियों का घर है तो दोस्तो आज हम उसी मोटापे को कम करने के लिए एक बहुत ही इजी नुस्खा लेके आए हैं जिससे आप बगेर कुछ खाए, बगेर कोई एक्सरसाइज किये बहुत आसानी से अपने मोटापे को कंट्रोल कर सकते हैं, अपनी कमर को कम कर सकते हैं दोस्तो आज मैं जो आपको ट्रिक बताऊँगा, जो आज नुस्खा मैं आपको बताऊँगा, वह है आपके लिए बहुत ही कारगर सिद होने वाला है अगर आप इसे ही मांदारी से अपने उपर अपलाई करेंगे तो यह आपके साथ साथ आपके दोस्तों को और आपके रिष्टेदारों को भी बहुत अच्छा लगेगा इसके लिए आपको हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना है और हमारे इस वीडियो को शेयर भी करना है आपने बिल्कुल सही सुना है सिर्फ एक तोलिय की तोलिय को जनरली हम नहाने के बाद खुब इस्तिमाल करते हैं और यह हमें आसानी से उपलब्द है इस ट्रिक से आप मत्र एक अफते में ही अपनी कमर के साइज को 2-6 इंच तक कम कर सकते हैं तो आएए दोस्तों हम अपनी ट्रिक को शुरू करते हैं उसके लिए आपको सिर्फ एक टोल की जुरूत पड़ेगी या एक टोल जिसको हम जनरली अपने बाधरूम के लिए यूज करते हैं यह हमने एक टोल ले लिया है अगर आपका टोल बड़ा है तो आप एक टोल लिजिए अगर आपका टोल छोटा है तो आप दो भी ले सकते हैं यदि आपके पास दो टोल नहीं है तो उसके लिए भी हम आपको पताएंगे यह देखी है हमने टोल ले लिया है इसको इस तरह से फोल्ड कीजिए कि यह थोड़ा टाइट रहे फोल्ड करने के बाद इसकी मोटाई कम से कम 3-4 इंच जरूर होनी चाहिए जैसे यह हमने फोल्ड कर लिया है टोल को अब जैसे देखी हमारा टोल थोड़ा चोटा था तो इसकी मोटाई थोड़ी कम रह गई है तो इस तरह से हम इसको बीच से ऐसे फोल्ड कर लेगे तो जितनी आमे आवशकता है लगवग उतनी हमारी मोटाई इसकी हो गई है उसके बाद आप आराम से फर्स पर बैठ जाएए अब आप धीमे धीमे इस टोवेल को अपनी कमर के नीचे रखके आराम से लेट जाएए बिल्कुल स्ट्रेट पोजिशन आपकी होनी चाहिए एक बात का ध्यान रखें कि आपका टोवेल आपकी नाभी के बिल्कुल नीचे हो जी हाँ दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका टोवल आपकी नाभी के बिलकुल नीचे होना चाहिए कमर के नीचे आपकी बिलकुल नाभी के सामने अब दोस्तों आपको अपने पैरों को 8 से 10 इंच सेपरेट कर देना है अलग-अलग कर लेना है इनको अपने पैरों को थोड़ा खोल लीजिए 8-10 इनके बीच की दूरी होनी चाहिए इसके बाद अपने हाथों को भी पीछे के और फैला लीजिए जैसे कि मैंने फैला लिये हैं अब आप अपने पैरों के अंगुठे आपस में मिला लीजिए लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि आपके एडियों की चोड़ाई 8-10 इंच ही होनी चाहिए आपके एडियों के बीच का जो स्पेस है वो 8-10 इंच का ही होना चाहिए ताकि जब आप अपने अंगुठों को मिलाएं तो पैरों में थोड़ा स्ट्रेच महसूस हो थोड़ा खिचाओ महसूस हो उसके बाद आप अपने हाथों के उंगलियों को इस प्रकार से यूँ मिला लीजिए इनके बीच का जो गैप है वो कम से कम 8-10 इंच होना चाहिए और इस पोजिशन में लाकर अपनी बोड़ी को पुरी तरे से खींची यानि कि अपनी बोड़ी में तनाव दीजिए उसको स्ट्रेच कीजिए आप इस पोजिशन में कम से कम 3-4 मिनिट अवश्य रहें आपको सीधा लेटने के लिए डॉक्टर ने मना किया है या कमर के नीचे कुछ भी लगाने के लिए डॉक्टर ने मना किया है तो इस पोजिशन को करने से पहले अपने डॉक्टर से सला अविश्य ले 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 शुरुआत में इसे एक मिनिट भी कर सकते हैं, उसके बाद धिमेदी में इसका समय बढ़ा कर आप इसको तीन चार मिनिट तक ले जा सकते हैं, यह आपकी बोड़ी के लिए बहुत अच्छा है, यह आपके पाचन तंतर को शुदारेगा, साथ ही साथ यह हमारी बोड़ी को ब जापान के एक डॉक्टर ने इस ट्रिक का इजाद किया है, और इसके उपर भी लिखी जा चुकी है, जिसकी लाखो प्रतिय अभी तक बिख चुकी हैं, दोस्तों इस प्रियोग को आप इमानदारी से रोजाना तीन से च्यार मिनिट अवश्य करें, उसके बाद आप अपन में लगे बेल आइकन को जरूर क्लिक करें, नमस्कार